Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutical dosage form में नेक्स्ट लेक्चर, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं earpreparation को लेकर के, ठीक है ना। ये हमारा 19वां लेक्चर है, इसमें काफी सारे लेक्चर होंगे धीरे धीरे करके। तो खैर earpreparation की अगर हम बात करें तो कुछ खास नहीं, ठीक है ना। वही कान में हम लोग ड्रॉप डालते हैं, बेसिकली वही है हमारा earpreparation, ठीक है ना। तो ज्यादा कुछ खास है नहीं इसके अंदर, वही दो चीजों के लिए हम लोग ड्रॉप इस्तेमाल करते हैं ज्यादातर। किस किस के लिए? एक कान में जब क्या होता है, मेल मैल आ जाता है ना, वो फुला करके निकाल देता है, और दूसरा कान में अगर इंफेक्शन हो जाता है तो ज्यादातर इन दो के लिए इस्तेमाल होता है। तो आओ देखें जरा फटाफट क्या है इसमें, क्या बोल रहा है ये। तो ये कह रहा है earpreparation, इसको हम ओटिक प्रिपरेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Otic preparation. तो क्या बोल रहा है, otic preparation are also known as aural और earpreparation. ओटिक को हम लोग ऑरल भी कहते हैं, एक और इसका नाम है ओरल, ठीक है ना, या ओरल नहीं ऑरल, आ, आ, ठीक है। <laughs> Ear preparation mostly they are useful for local therapeutic effect, ध्यान रखेंगे। देखो जहां पे नेजल प्रिपरेशन जब हमने पढ़ा था उसमें लोकल इफेक्ट भी आ रहा था और सिस्टेमिक इफेक्ट भी था। ये ज्यादातर लोकल इफेक्ट, क्योंकि कान का जो रहता है वहां पर, तो वहां पे जो आसपास का जो इफेक्ट, मतलब आसपास के एरिया में इन्फेक्शन वगैरह, इन्फ्लेमेशन वगैरह होता है, उसमें ही ये ज्यादातर इस्तेमाल होता है। Otic preparation are most commonly available in solution form, mark करेंगे, ज्यादातर ये सॉल्यूशन फॉर्म में अवेलेबल है, ठीक है। सॉल्यूशन फॉर्म याद आ रहा है नेजल प्रिपरेशन की, बेटा कंपैरेटिव पढ़ते रहना तो चीजें याद रहती है, ठीक है ना। सॉल्यूशन फॉर्म में है, सॉल्यूशन लोग पढ़ भी चुके हैं। सॉल्यूशंस क्या होते हैं? Whereas suspension and ointment have less application. इसी का सस्पेंशन और ऑइंटमेंट आते हैं, बट उतना हम लोग उसको इस्तेमाल में नहीं लेते हैं क्योंकि उसके कुछ अदर साइड इफेक्ट्स होते हैं। Okay, ear preparation are usually placed in ear canal by drops. Earpreparation को ड्रॉप्स की हेल्प से हम लोग कैनाल, कान का जो होल है, छेद है, उसमें डालते हैं इन अ स्मॉल अमाउंट, थोड़ी सी मात्रा में, for removal of excessive cerumen. Cerumen क्या होता है? ईयर वैक्स, है ना, जो कान का मैल बोलते हैं हम लोग इसे। For treatment of ear infection, मतलब उस ईयर वैक्स को निकालने के लिए, या for treatment of ear infection, या कान में कोई इंफेक्शन हो गया उसको ठीक करने के लिए, कोई इन्फ्लेमेशन हो गया या कान में दर्द है, इन सभी चीजों के लिए हम लोग ईयर ड्रॉप का या earpreparation का इस्तेमाल करते हैं। They are categorised categorised as, इसको कैटेगराइज किया गया है सेरिमिनोलाइटिक प्रिपरेशन। कई बार क्या होता है, अंदर का जो मैल होता है, ईयर वैक्स होता है, सूख जाता है, कड़ा हो जाता है, उसे निकालने में बड़ी दिक्कत होती है, ठीक है, तो उसको ये गलाने का काम करता है। एंटी इन्फेक्टिव, किसी प्रकार का इंफेक्शन हो गया है तो जो प्रिपरेशन बनेगी उसको हम एंटी इन्फेक्टिव प्रिपरेशन बोलेंगे। और एंटी इंफ्लामेटरी, इन्फ्लामेशन अगर हो जाएगा तो एंटी इंफ्लामेटरी या एनाल्जेसिक। कान में कई बार दर्द होता है बहुत तेज, है ना, असहनीय दर्द होता है, जिन लोगों ने बर्दाश्त किया होगा या बर्दाश्त नहीं, सॉरी, जिन लोगों को हुआ होगा उनको पता है कान का दर्द। हम लोग कहते हैं अरे यार कान का दर्द तो इससे अच्छा हो ही ना, बहुत भयानक दर्द होता है, ठीक है। तो एनाल्जेसिक। आगे आते हैं, अब बात करें cerumen. What is cerumen? Cerumenolytic, जिन लोगों को पता है अच्छी बात है, जिन लोगों को नहीं पता वो लोग समझ लें। Cerumen is the combination of the secretions of the sweet, sweat, sweet नहीं स्वेट, स्वीट बोलेंगे तो मीठा हो जाएगा, स्वेट बोलेंगे तो पसीना हो जाएगा, ठीक है। तो सेरुमेन जो होता है ये पसीना वगैरह जो निकलता है, ठीक है। एंड सेबेशियस ग्लैंड, हमारे कान में एक खास प्रकार की ग्लैंड पाई जाती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेबेशियस ग्लैंड बोलते हैं। ये अपने अंदर से एक खास तरह का चिपचिपा पदार्थ निकालती है जिससे कि कान में जब, अ, हवा वगैरह जैसे ना पास होती है तो कोई अगर बैक्टीरिया या कोई चीज जाती है तो वो उसको वहीं पकड़ लेता है। वो ईयर वैक्स का मेन काम यही होता है, ठीक है ना। तो पसीना भी थोड़ा बहुत रहता है, पसीना होता है, सेबेशियस ग्लैंड होती है, and the external auditory canal. External auditory canal मतलब जो ड्रम के इधर है ना, कान का अगर तुम्हें वो याद है एनाटॉमी, तो ड्रम के बाहर का जो हिस्सा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल। वहां पर जो भी सिक्रीशन आ रहा है, सेबेशियस ग्लैंड का सिक्रीशन है या पसीना है, ठीक है, वो सब का मिला करके जो कॉम्बिनेशन बनता है उसको हम लोग सेरुमेन कहते हैं, ठीक है। If these secretions are not removed periodically, तो तुम लोगों ने देखा होगा बनता ये रोज है लेकिन हफ्ते या दो हफ्ते में एक बार कान में खुजली होने लगती है हल्की सी, थोड़ा ज्यादा हो जाता है ये। तो हम लोग फिर क्या करते हैं, एक्चुअली गलत होता है, वो तिल्ली जो डालते हैं ना हम लोग रुई वाली, वो नहीं डालनी चाहिए, तरीका होता है उसका निकालने का, तो वो डाल के हम लोग साफ कर लेते हैं, है ना, फिर वो ब्राउन कलर का निकल के बाहर आता है, वही सेरुमेन है, ठीक है। अगर हम इसको, अ, रिमूव नहीं करेंगे पीरियोडिकली समय समय पर, they get dry, ये सूख जाएंगी, कॉम्पैक्ट हार्ड हो जाएंगी, sticky mass and that hold dead epithelial cells, और ये कान के अंदर के जो सबसे ऊपर एपिथेलियल सेल्स होते हैं ना उनको पकड़ लेंगे इस तरीके से। फॉलन हेयर, उसको जो बाल अंदर के टूट के गिरते हैं वो भी जकड़ जाएंगे, इसके अंदर डस्ट भी उसके अंदर पकड़ जाएगी, and other contaminants, excessive accumulation of cerumen, ठीक है ना। ये सब चीजें अगर इसको सूख गया है, स्टिकी चिपचिपा सा हो गया है, तो ये सारी चीजों को होल्ड करके वहीं कान में बैठ जाएगा, और जब बहुत ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा सेरुमेन मे कॉज इचिंग, खुजली पैदा होती है, दर्द होता है, कई बार इन्फ्लामेशन हो जाता है, और इंपेयर्ड हियरिंग, कई बार सुनने में भी दिक्कत आती है क्योंकि पूरा रास्ता वो ब्लॉक कर देता है, तो हवा प्रॉपर जा नहीं पाती है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो सेरुमेन यही होता है। यहां तक बातें क्लियर है कि सेरुमेन क्या है। Okay, now cerumen removing solution. तो अब इसको रिमूव करने के लिए हम सॉल्यूशन बनाएंगे। ट्रेडिशनल मेथड की बात करें, यानी कि अपना ओल्ड मेथड है ना, जैसे तुम लोगों ने देखा होगा बच्चों के कानों में तेल वेल, सरसों का तेल वेल डालते हैं हम लोग, लहसुन में भुना हुआ है ना, वो ट्रेडिशनल मेथड है अपना। Traditional method have long been used including use of light mineral oils, vegetables oil और हाइड्रोजन परऑक्साइड।
हाइड्रोजन पेरोक्साइड इस्तेमाल नहीं करना चाहिए वैसे, ठीक है। तो मिनरल ऑयल या जो अपने वेजिटेबल ऑयल्स होते हैं, सरसों का तेल वगैरह होता है, कान में डाल देते हैं हम लोग, जिससे क्या होता है वो उसे बाहर खींच लेता है, अपना ट्रेडिशनल मेथड है। केमिकल मेथड की बात करें तो different pharmaceutical solution containing surfactant, surfactant पता है ना, साबुन, चिपचिपा, चिकनी चीजों को जो पकड़ के बाहर खींचेगा। तो डिफरेंट फार्मास्यूटिकल सोल्यूशन, अलग-अलग फार्मास्यूटिकल सोल्यूशंस आते हैं जिनके अंदर सर्फेक्टेंट होता है, यूज्ड एज सेरुमिनोलाइटिक प्रिपरेशन, और वो सर्फेक्टेंट जो होता है सेरुमिनोलाइटिक, उस सेरुमेन को तोड़ने वाला, गलाने वाले की तरह हम लोग उसका इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे ही कानून ड्रॉप डालेंगे तो सेरुमेन क्या होता है, टूट जाता है, गल जाता है और फिर बाहर आ जाता है। एग्जाम्पल क्या है, tri ethanol amine polypeptide oleate condensate, ठीक है ना। ये एक इकलौता एक साथ लंबा सा नाम दे दिया है तो इसको याद कर लेंगे, एक नाम याद कर लेंगे एग्जाम्पल के लिए, करोगे ना, गुड, ठीक है। सोल्यूशन ये सा, इसके साथ ही होना चाहिए था, condensate solution. Example 10% sodium bicarbonate, 3% hydrogen peroxide, ठीक है, 2% acetic acid and combination of 0.5% aluminium acetate and 0.03 benzethonium, benzethonium chloride use to remove cerumen. तो इसका एक पूरा वो दे दिया है, एक सोल्यूशन का पूरा एग्जांपल दे दिया कि इसके सोल्यूशन में क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं। तो एक काफी फेमस आता है, आ, मार्केट में डेब्रॉक्स के नाम से, ईयर ड्रॉप है कंटेनिंग कार्बामाइड परऑक्साइड, ठीक है ना। तो जस्ट एग्जांपल के लिए बता दिया मैंने। तो बेसिकली है क्या, यहाँ पर एग्जांपल याद रखना है और सेरुमेन रिमूविंग सॉल्यूशन एक ट्रेडिशनल वाला बता दोगे और एक केमिकल वाला बता दोगे। केमिकल मेथड जो हम लोग अपना बना रहे हैं केमिकली, फार्मास्यूटिकली। क्लियर है बातें? Now ear drop formulation, formulation की बात करें कैसे बनाएँगे, तो ईयर ड्रॉप्स की बात करें अगर, ear drops are forms of medicine use to treat prevent ear infection. Solution है तो उसके अंदर वो मेडिसिन पड़ी होगी जो ईयर इन्फेक्शन को रोकेगा, specially infection of the outer ear और ईयर कैनाल, जिसे हम ओटाइटिस एक्सटर्ना भी कहते हैं। ईयर के बाहर के इन्फेक्शन होते हैं, जो बाद बाकी पार्ट तो ईयर के अंदर चला जाता है, ठीक है ना। तो स्पेशली यहाँ पर क्या होता है, जो दवाइयां होती हैं वो उस इन्फेक्शन को कम करती हैं। ड्रॉप जो होता है वो ड्रॉप अंदर तो जाएगा नहीं, है ना, वो बाहर ही बाहर रहता है। तो जो बाहर होने वाले जो इन्फेक्शन उनको रोकता है। They may be available in solution और सस्पेंशन फॉर्म। सॉल्यूशन सस्पेंशन फॉर्म दोनों के रूप में ये अवेलेबल है। सॉल्वेंट ऑफ ओटिक प्रिपरेशन, हम लोग कौन कौन से सॉल्वेंट इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ऐसे कौन से सॉल्वेंट होंगे जिसके अंदर हम लोग अपने इंग्रेडिएंट्स को डाल करके सॉल्यूशन बनाएँगे। तो एनहाइड्रस ग्लिसरीन हो सकता है, प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल हो सकता है, ठीक है ना। ये अपने क्या है, दो मेन सॉल्वेंट है। कौन? Anhydrous glycerine, propylene glycol. Okay, being anhydrous और hygroscopic in nature, they absorb the moisture.
एनहाइड्रस बिना पानी का, या हाइग्रोस्कोपिक होगा जो मॉइस्चर को खींचेगा। In nature they absorb moisture from the inflamed area. जो कान के अंदर एरिया जहाँ इन्फ्लेमेशन हो गया है, जहाँ सूजन है, जहाँ रेडनेस हो गई है, रैशेस पड़ गए हैं, वहाँ से मॉइस्चर को खींचेगा। अब जब पानी वहाँ से खींच लेगा वो, तो दस रिलीव द इन्फ्लेमेशन। अब सूजन वगैरह है या स्वेलिंग वगैरह है, इन्फ्लेमेशन हो रखी है, तो वहाँ से पानी खींच लेगा तो सेल क्या होते हैं, श्रिंक कर जाते हैं हल्के से। जब सेल श्रिंक कर जाएँगे तो इन्फ्लेमेशन में क्या मिल जाती है, राहत मिल जाती है। Propylene glycol emulsifies the cerumen thus facilitate its expulsion. Propylene glycol emulsify, emulsification पता है ना, छोटे इमल्सिफिकेशन हम लोगों ने देखो कहां कहां पढ़ रखा है। इमल्सिफिकेशन दो चीजों को आपस में मिक्स करने को कहते हैं ना। हम फार्मास्यूटिक्स के हिसाब से बात करें तो इमल्सीफाई, इमल्सी, इमल्सिफिकेशन हम लोगों ने पढ़ रखा है ना। एक लिक्विड और ऑयल को मिलाने वाली चीज जब मिल जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, इमल्सिफिकेशन, ठीक है। तो propylene glycol emulsifies the cerumen. Cerumen कैसा होता है, थोड़ा सा चिकना चिकना सा होता है, ऑयली टाइप का होता है। इमल्सीफाई करता है, और इमल्सीफाई क्योंकि अब वो उसके बाद मिल गया है तो मिलने की वजह से वो क्या है, फिर कान से उसको वो बाहर निकलने में हेल्प करती है, एक्सपल्सन में। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब ये तो हो गया अपना उसकी बात कि जो सेरुमेन था उसको हम निकाल रहे हैं। अब अगर इन्फेक्शन हो रखा है तो एंटी इन्फेक्टिव एजेंट की बात करें, topical use of certain anti infective agent such as chloramphenicol, colistin sulphate, neomycin, polymyxin B sulphate in ear preparation, ठीक है ना। तो कुछ खास तरह के केमिकल सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, कौन कौन से हैं, chloramphenicol, colistin sulphate, neomycin, polymyxin B sulphate. ये एंटी इन्फेक्टिव एजेंट की तरह हम लोग कान में इस्तेमाल करते हैं। These agents are formulated as ear drops in anhydrous glycerin propylene glycol, ठीक है ना। तो इन एजेंट को हम लोग सिंपली क्या करते हैं, जो ग्लिसरीन अपना सॉल्वेंट था उसको डिजोल्व कर देंगे और हमारा सोल्यूशन बनके तैयार हो जाएगा। Nystatin a well known anti fungal agent, ध्यान रखेंगे कान में अगर फंगस हो जाता है तो हम लोग कौन सा इस्तेमाल करते हैं एजेंट, निस्टेटिन इस्तेमाल करते हैं। A well known anti fungal agent जो कि काफी एक अच्छा जाना पहचाना एंटी फंगल एजेंट है, is also formulated to suppress ear fungal infection, ठीक है। इसके भी, इसको मिला करके हम सोल्यूशन तैयार करते हैं in the form of ear drop के रूप में। Analgesic when pain is associated with ear infection, जब ईयर इन्फेक्शन में दर्द भी हो, पेन भी हो, certain commercial products are available in combination with anti infective and analgesic, उनके अंदर एनाल्जेसिक्स भी पाए जाते हैं। एग्जांपल क्या है, एंटीपायरिन जो कि एनाल्जेसिक है, लिडोकेन, बेंजोकेन, ये लोकल एनेस्थेटिक्स होते हैं। वहाँ जाकर के थोड़ा सा सुन्नपन ला देते हैं तो उससे क्या होता है, दर्द वगैरह हमको उसमें राहत मिल जाती है। सुन्न हो जाता है तो फिर दर्द नहीं मिले, दर्द नहीं होगा हमको, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग एंटी इन्फेक्टिव एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। तो सिंपल है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है, सोल्यूशन होगा, सोल्यूशन के अंदर हम लोग क्या डाल देंगे, एंटी इन्फेक्टिव एजेंट डाल देंगे या एनाल्जेसिक एजेंट डाल देंगे, खेल खत्म, सोल्यूशन बनकर तैयार हो गया, उसके ड्रॉप्स हम लोग कान में डाल लेंगे, हो गया।
अब इसी तरह एंटी इन्फेक्टिव या anti inflammatory agent, in order to treat inflammatory condition hydrocortisone, dexamethasone sodium phosphate are used, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, इनके एग्जाम्पल्स हैं ये। अगर हमें ओटिक प्रिपरेशन करनी है तो उसमें अगर हम बात करेंगे इसके लिए, पहला वाला किसके लिए था, सेरुमेन रिमूवल के लिए। दूसरे में किसके एग्जाम्पल दे रखे हैं, इन्फेक्शन को रोकने के लिए कौन कौन से एजेंट हम लोग इस्तेमाल करेंगे, इन्फ्लामेशन को रोकने के लिए कौन से एजेंट का इस्तेमाल करेंगे, और कॉम्बिनेशन थेरेपी, इन्फेक्शन इन्फ्लेशन सब कुछ है, इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन सब कुछ है, तो कॉम्बिनेशन थेरेपी आ जाता है। Sometimes a combination of orally administered anti infective and topical anti infective is used. अच्छा सॉरी, यहां पर बोल रहा है कई बार, सॉल्यूशन की बात ना करके वो कह रहा है कई बार हम लोग ओरली एडमिनिस्टर्ड एंटी इन्फेक्टिव, मुंह से खाने वाली दवाइयों का भी इस्तेमाल करते हैं, and topical anti infective is used for specific time. कुछ खास समय के लिए हम लोग कान के लिए खाने वाली दवा का भी इस्तेमाल करते हैं और ड्रॉप पर डालने वाला भी इस्तेमाल करते हैं। Some preparation are used for their dual use such as eye and ear drops. कुछ प्रिपरेशंस ऐसी हैं, ठीक है, some preparation are used for their dual use. कुछ प्रिपरेशन ऐसी है, कॉमन जेंटामाइसिन जो होता है, ठीक है, जेंटामाइसिन ड्रॉप आते हो, आंख में भी डाल लो और कान में भी डाल लो, ठीक है। पैकेजिंग होती है इसकी जनरली 5 से 15 एम एल ग्लास और प्लास्टिक कंटेनर, ग्लास के कंटेनर प्लास्टिक कंटेनर में आते हैं, with dropper is usually available. और इसके अंदर जनरली क्या होता है, ड्रॉपर होता है ताकि कान में ड्रॉप डालने में आसानी रहे। क्लियर है। फिर इसमें एक टर्म आता है otitis externa, also known as external otitis and swimmer's ear. तो क्या है ये otitis externa? Is an inflammation, एक प्रकार का इन्फ्लामेशन है ऑफ द आउटर ईयर या ईयर कैनाल का। हमारा जो कान होता है ना, उसमें जो कान का जो रास्ता गया हुआ है अंदर तक, तुम लोगों को अगर याद हो इस टाइप से ना, फिर यहाँ पर ड्रम होता है हमारा, फिर यहाँ पर इस टाइप से होता है। तो ये जो यहाँ तक का हिस्सा है, ठीक है ना, जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको हम लोग ओटाइटिस एक्सटर्ना या एक्सटर्नल ओटाइटिस, स्विमर ईयर भी कहते हैं, ठीक है। एक प्रकार का इन्फ्लामेशन है आउटर ईयर का, इसमें दर्द होता है, ठीक है, इन्फ्लामेशन के साथ साथ। Inflammation may be due to bacterial और फंगल इन्फेक्शन। और जो इन्फ्लामेशन होता है वो उसकी वजह कौन है, बैक्टीरिया या फंगल। अच्छा, स्विमर्स ईयर क्यों कहा गया है? जो लोग तैरते हैं, अभी तो क्या स्विमिंग पूल वगैरह हो गया, पहले नदियों वगैरह में तैरते तो कान में गंदा पानी जाने की वजह से ना इन्फेक्शन हो जाता था, और जो लोग स्विमिंग करते थे उनको ही ज्यादा होता था ये, क्योंकि कान में पानी जाने की संभावना हो जाती थी ज्यादा, ठीक है। And sometimes inflammation is not associated with infection but with eczema. कई बार इन्फ्लेमेशन नहीं होगा तो एक्जिमा होगा। खैर जो भी कंडीशन हो उन सब में हम लोग क्या करते हैं, कंडीशन, उस तरह की कंडीशन को हम लोग ओटाइटिस एक्सटर्ना कहते हैं। और combination of antibiotic steroid is best for the treatment of otitis externa. Antibiotic और स्टीरॉइड के कॉम्बिनेशन का हम लोग इस्तेमाल करते हैं ओटाइटिस एक्सटर्ना को ठीक करने के लिए। बात समझ में आ रही है?
क्लियर है बातें? ओके, अब एक हमारे पास एग्जांपल, ये वेरी आईएमपी, आईएमपी क्यों बोल दिया मैंने? ear preparation की जब बात आएगी तो ऊपर की तो सारी बातें तुमको बतानी है क्या क्या थी, एक एग्जांपल जरूर देना इस तरीके से, और ये एग्जांपल इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया, एक ही है, काफी इंपॉर्टेंट है। The British Pharmacopoeia contains information about a pharmaceutical preparation called sodium bicarbonate ear drop, काफी फेमस है ये। The agreed IUPAC name of sodium bicarbonate is sodium hydrogen carbonate. अगर हम बात करें सोडियम बाइकार्बोनेट का जो आईयूपीएसी नेम हम बुलाते हैं उसे, वो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है। तो अगर क्वेश्चन में तुम्हारे पास सोडियम बाइकार्बोनेट लिखा हो या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, दोनों का मतलब एक ही है। सोडियम बाइकार्बोनेट लेंगे 5 ग्राम, ग्लिसरीन लेंगे 30 एम एल और मिला देंगे अच्छे से, बाद बाकी उसको 100 एम एल करने के लिए पानी मिला देंगे, ठीक है। 100 एम एल जब हमारा पूरा बनके तैयार हो जाएगा तो उसे 30-30 एम एल की शीशियों में डिवाइड कर देंगे, अपना हमारा प्रिपरेशन बनके तैयार हो गई, ठीक है। कंटेंट ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट, लगभग जो सोडियम बाइकार्बोनेट कंटेंट कितना रहता है, 4.75 टू 5.25% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, इस रेंज में रहेगा। वहां 5 ग्राम लिखा है बट वो इस रेंज में वेरी कर सकता है। वेट पर सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा, 1.10 से 1.12 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। एक एम एल में कितना वेट होगा, ठीक है, ये उसकी बात कर रहा है। एक्सटेम्पोरेनियस प्रिपरेशन, अब एक्सटेम्पोरेनियस वर्ड से आप लोग अच्छे से वाकिफ हो, हो ना, ठीक है। तो वही कह रहा है अगर एक्सटेम्पोरेनियस बनाना पड़ जाए, बाद बाकी जो मार्केट में आ रही है डायरेक्ट वो तो ठीक है, एक्सटेम्पोरेनियस बनाना पड़ेगा तो dissolve the sodium bicarbonate in about 60 centimetre cube, यानी कि करीब करीब 60 एम एल में डिजॉल्व करोगे ऑफ प्यूरिफाइड वाटर में, add the glycerol and sufficient purified water, ठीक है। प्यूरिफाइड वाटर मिला के अच्छे से हिला लेंगे, फिर ग्लिसरीन डालेंगे और फिर सफिशिएंट वाटर, जिससे कि टोटल कितना हो जाए 100 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि 100 एम एल का बनके तैयार हो जाए। स्टोरेज और लेबलिंग की बात करें तो कंटेनर जो रहते हैं हमारे पास ईयर ड्रॉप के लिए, ear drop should be packed in coloured fluted glass. जो कलर्ड फ्लूटेड ग्लास होते हैं, क्यों? जिससे कि जो हमारे सिरप वगैरह हैं पीने वाले उनसे हम अलग से पहचान में आ सके। एंड सप्लाइड विद ड्रॉपर, उसके अंदर ड्रॉपर भी होना चाहिए। लेबलिंग में क्या रहेगा, फॉर एक्सटर्नल यूज लिखा रहेगा, नॉट फॉर इंजेक्शन लिखा रहता है। Discontinue the use if irritation persist, अगर डालने के बाद इरिटेशन होता है तो इसको डिसकंटिन्यू कर दें और मत डालें, डॉक्टर से कंसल्ट करें। फिर स्टोरेज, ठीक है, throat paint are supplied in well closed glass container in cool place, ठीक है, तो कूल और ड्राई प्लेस में रखना है वगैरह वगैरह इस टाइप से। अच्छा, ये यहाँ पर स्टोरेज, वेट, ये, ये हटा देंगे, ठीक है ना।
Supplied in well closed glass container, ठीक है। स्टोरेज के लिए क्या है, एक अच्छे से बंद होने वाले ग्लास कंटेनर में हमें इसे इस, आ, रखना है और कूल प्लेस, ठंडी ठंडी जगहों पर रखना है, गर्म जगह पर नहीं रखना है, हीट वाली जगह पर। कॉमर्शियल प्रोडक्ट अगर हम कुछ बात करें जो मार्केट में अवेलेबल है तो वो कॉमर्शियल प्रोडक्ट क्या है, corticosporin otic solution contain polymyxin B. अब ये तो बेटा याद करने वाले कोई भी तीन याद कर लोगे, ठीक है ना। नियोमाइसिन, जेंटामाइसिन मैंने बताया था, जेंटामाइसिन आता है, ठीक है, कॉलीमाइसिन आ गया, क्लोरमफेनिकॉल ओटिक सोल्यूशन आ गया, ठीक है। तो कोई दो तीन याद कर लोगे, जरूरी नहीं कि सारे याद करो, चार पांच याद कर लोगे, चार पांच बोलो, दो तीन याद कर लोगे। कॉमर्शियल प्रिपरेशन क्या होती है, क्लियर है? ओके, ये छोटू मोटू सा लेक्चर था, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं था ये, ठीक है। ear preparation इसमें बेसिकली क्या है, ear preparation होती क्या है, सोल्यूशन की फॉर्म में रहता है। आ, कान में डालने के लिए ऑइंटमेंट का इस्तेमाल ज़्यादातर नहीं किया जाता क्योंकि कान हमारा ब्लॉक हो जाता है उससे। सोल्यूशन और सस्पेंशन की फॉर्म में बनाते हैं, तो बनाने का तरीका सीधा लेके सोल्यूशन हम लोग पानी में डाल देंगे और ग्लिसरीन वगैरह जो थोड़ा गाढ़ापन रहता है उसको मिलाने के लिए वो ग्लिसरीन का इस्तेमाल करते हैं हम लोग, मिला के बन के तैयार हो गया, खत्म कहानी प्रिपरेशन। बाद आगे हमको पता ही है क्यों इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है ना। और क्या एडवांटेज है इसका, वही, वही वाले एडवांटेज आ जाएंगे सारे कि तुरंत लोकल इफेक्ट दिखा रहा है, ठीक है ना, कैरी करना आसान है, तुरंत इफेक्ट दिखाता है, ठीक है, वही सारी इसके एडवांटेज आएंगे, कॉमन सी बात है, बहुत ज़्यादा इसमें नहीं था कुछ। तो ठीक है बेटा, इसके भी नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें, बिल्कुल कॉल करें, ठीक है ना, बहुत से बच्चे कॉल करते हैं। और बाद बाकी ये अपना ऐप है जहाँ पे तमाम चीज़ें अवेलेबल हैं, जहाँ पे आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो हमेशा कहता हूँ, क्या कुछ भी करो, पढ़ भी लिया है एक बार, लेकिन अगर उसके बाद रिवीजन नहीं किया है तो आपको कुछ हासिल नहीं होगा। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.